नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको तुअर के जो दाने होते हैं उनकी सब्जी बना के दिखाने वाली हूँ। तो यकीन मानिए, अगर आप ये सब्जी इस ट्रिक से बनाओगे तो वो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप तुअर के दाने लिए हैं। फिर मैंने यहाँ एक बारीक कट किया हुआ प्याज और एक बारीक कट किया हुआ टमाटो लिया है। तो सबसे पहले अभी हमें इस तुअर के दानों को अच्छी तरह से भून लेना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। तो हमें इसमें दो चम्मच तेल डालना है और इन दानों को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। तो जब तक ये अच्छी तरह से काले ना पड़ जाए तब तक हमें इन्हें अच्छी तरह से भून लेना है। तो अभी यहाँ ये तुअर के दाने अच्छी तरह से भून चुके हैं और ये काले भी पड़ चुके हैं। फिर हमें इन दानों को एक प्लेट में निकालना है। फिर ये सब्जी बनाने के लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें चार चम्मच तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और इसे हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो ये सब्जी बनाना बहुत ही आसान है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से तेल में फ्राई कर लेना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालने हैं। उसके बाद हमें इसमें दो चम्मच दही डालना है। तो आप दही ज़्यादा भी डाल सकते हो। फिर हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स में आधा कप पानी डालना है और इन्हें हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली सब्जी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। फिर हमें इसमें भुने हुए तुअर के सारे दाने डाल देने हैं। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। उसके बाद हमें इसमें एक कप पानी डालना है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर उसके बाद अभी हमें इस सब्जी को पकने के लिए पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही रख देना है। तो अभी पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अभी मैं चेक करती हूँ ये सब्जी पकी है या नहीं। तो हमें इसे बीच बीच में चेक करते रहना है, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगी। और अगर पानी कम पड़े तो आप इसमें और भी पानी डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ अभी इसमें और एक कप पानी डाल दिया है क्योंकि ये सब्जी और थोड़ी पकनी चाहिए। तो हमें इसे फिर से पाँच मिनट तक पकने के लिए रख देना है। तो अभी फिर से पाँच मिनट हो चुके हैं।
तो अभी यह ये सब्जी अच्छी तरह से पक चुकी है और ये अभी खाने के लिए गर्मा गर्म बन के तैयार हो चुकी है। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप बारीक कटी हुई हरी धनिया डालनी है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो आप इस गर्मा गर्म तुअर दाने की सब्जी को रोटी, चपाती, राइस के साथ खाने में, नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friend watching my video.